महरास्ट में बीजेपी और शुसेना एक बार फिर आमने सामने है इस बार लड़ाई राम जनभू में आंदोलन को लेकर है राज में शुसेना हनमान चाली सा विवात को लेकर घिरी हुई है वहीं कॉंग्रेस और न्सेपी के साथ गड़बंदन करने के बाद शुसेना की हिं बबूला हो गई है शुसेना सांसा संजराउत ने बाबरी विध्वन्स को लेकर बीजेपी पर नुशाना साधा है राउत का कहना है कि राम जनभूमी आंदोलन में उनकी पार्टी की भूमिका के बारे में बीजेपी को अपने निताओं से सवाल करना चाहिए राउत का ये ध्यान हटाने के लिए अन्मान चालीसा और अयुद्या जैसे विश्यो को उठाने की कोशिश कर रही है इसके आगे राउत ने कहा कि अगर बाबरी विध्वन्स को लेकर कोई कहता है कि उसमें शुसेना का कोई नेता मौजूद नहीं था तो बाबरी मस्जिद गिराया जा बेफड़न्वीस ने कहा था कि जब बाबरी ढाचा गिराया गया था तब वो आयुद्या में मौजूद थे उन्होंने दावा किया था कि इस समय शुसेना का कोई निता मौजूद नहीं था वहें महराश्ट में इन दिनों शुसेना लाओड स्पीकर विबात को लेकर भी घिरी हुई है ऐसे में बाबरी मस्जिद का मामला सामने आने के बाद शुसेना एक बार फिर बैक फूट पर चली गई है और उसे बीजेपी के सामने सफाई देना पढ़ रहा है माना जा रहा है कि आने वाले चुनाव में हिंदुत के मुद्दे को लेकर शुसेना को बड़ा जटका लग सकता है क्योंकि रास्ठाकरे भी हिंदुत के मुद्दे पर बीजेपी के साथ आ गए है जबकि शुसेना कॉंग्रेस और न्सेपी के साथ है ऐसे में शुसेना को इस बात की चिंता सता रही है कि कहीं बीजेपी और आज स्थाकरे के आक्रामक खिंदतों से उसका खेल न खराब हो जाए और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं